Hello guys, welcome back again to IndianCoding. So ये JAVA ये React का इंट्रोडक्शन लेक्चर है और इसमें हम देखेंगे कि React होता क्या है और इसका हम यूज़ किस लिए करते हैं। ओके, सो सबसे पहले आता है व्हाट इज़ React. तो React क्या है? React एक JAVAScript की लाइब्रेरी है जो कि क्रिएट की गई थी फेसबुक के द्वारा। ओके, और React is a tool for building UI components. React का क्या चीज़ होता है, ये एक टूल है जिसकी हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, यूआई यानी यूज़र इंटरफेस कंपोनेंट बना सकते हैं। User interface in the sense, जैसे अपन कोई भी वेबसाइट पे जाते हैं, जैसे अमेजन आपने विजिट की होगी, तो जो भी यूज़र जिसके साथ इंटरेक्ट करता है उसको बोलते हैं यूआई। ओके, यूज़र जिसके साथ भी इंटरेक्ट करता है, जैसे अपन अमेजन की साइट पे जाते हैं तो वहाँ पे अपने क्या आते हैं, डिफरेंट डिफरेंट सेक्शन आते हैं, अपन को जो भी चीज़ करनी परचेज़ करनी होती है अपन उस पर क्लिक करते हैं, तो मतलब यूज़र उसके साथ इंटरेक्ट कर रहा है, इसको बोलते हैं यूआई। ओके, और ये अब देखते हैं अपन कि React वर्क कैसे करता है। तो how React work is, React create a virtual DOM in memory. React क्या करता है, एक अपना वर्चुअल डोम बनाता है। ये जो ब्राउज़र का डोम होता है उसके साथ उसको तो छेड़ता नहीं है, ये एक वर्चुअल डोम बना लेता है। ओके, जिसकी हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, हम अपना HTML के अंदर में ही Code लिख सकते हैं। ओके, तो ये क्या करता है, देखो, instead of manipulating browsers DOM, React creates its virtual DOM. React क्या करता है, खुद का वर्चुअल डोम बना लेता है, where it does all the necessary manipulating before making the changes to the browser DOM. मतलब जो भी हमें जैसा भी यूआई वगैरह बनाना होता है, हम पहले वर्चुअल डोम में उसको बना लेते हैं React के थ्रू। देन React क्या करता है, देन जाके वो एंड में ब्राउज़र डोम में चेंजेस करता है। Okay, React find out what changes have been made and changes only what need to be changed. Okay, React क्या करता है, बार बार जैसे जैसे चेंजेस होते जाते हैं वेबसाइट में, तो ये सबसे पहले केवल चेक करता है, स्कैन करता रहता है कि जो भी चेंज हुए हैं केवल उतने ही पार्ट को ये अपडेट करता है, जिससे हमारी पूरी साइट लोड नहीं लेती, इसलिए हमारा क्या होता है, वेबसाइट फास्ट हो जाती है। ओके, और अपन आगे इसके बारे में सीखेंगे। अब थोड़ी सी हिस्ट्री देख लेते हैं। तो React वर्जन जो है अभी अभी तो 17 आने वाला है। ओके, और इसका इनिशियल वर्जन कब आया था, 2013 में, और ये क्रिएट की गई थी फेसबुक के सॉफ्टवेयर इंजीनियर जॉर्डन वॉल्क के द्वारा। Okay, so I hope guys you got all the point I have talked in this lecture. If you still have any query, then please put it out in the Q&A section. Thank you.